हलो एवरीवन आज फिर से एक बार में रिवीजन करवाती हूं क्योंकि मेल मर्ज में घुझ जाएंगे तो फिर हम लोग ज्यादा ही उसमें थोड़ा टाफ होता है तो मैं एक बार थोड़ी सी पीछे की चीज़े रिवाइस करवाती हूं और फिर जो तरीका रहेगा मेल का और जल्दी ही वो समझ में आपके नहीं आएगा जब तक आप उसमें बहुत ज्यादा आफ्जर्वेशन नहीं कर लेंगे वैसे आम तोर पर अभी मेल मर्ज कुछ ही ओफिसे में आते हैं जैसे कि 2007-2010 2010 के बाद लगबग जतने ओफिसे आएं हैं उसमें मेल मर्ज के फंक बता जया है पहले ही बता चुकी हूँ मैं तो मैंने आप से कहा था कि टेबल में एक रिपोर्ट बना लीजे जैसे कि आप से कहा था कि वर्ड में Alt-N-T-I करें और वहाँ पे सेलेक्टड कॉलम सुंगे उसको अप डाउन एरो से टेब करो सेलेक्टड रोस अप डाउन एरो सेलेक्ट कर लो फिर ओके फिर वहाँ पे ओके बटन पर प्रेस किया और वहाँ पे हमने एक रिपोर्ट बनाई थी जैसे कि हमने लिखा था नेम, कॉंटेक्ट नमबर, इमेल आईडी या जीमेल आईडी जो भी बोले और फिर हमने लिखा था एड्रेस ये चार कॉलंस और बग बग हमने 5-6 रोज का हमने बनाया था यह टेबल इसमें रिपोर्ट फिर हमने एक लिखा था प्रोमोशन लैटर जिन कैनि रेट्स को प्रोमोशन देना था के वी आर गइंग तो गिफ प्रोमोशन एस पर यूर पर्फोर्मेंस विच यू गिवन जो भी हमने लिखा थ कल मैंने आपको सब बताया था वो एक रिपोर्ट बना दी ती अब यह जो हमने लेटर रिखा है चाहिए हम प्रोमोशन लेटर हो चाहिए हमारा जो है इसमें तो क्या बोलते हैं हाँ तो मैंने कहा कि जिसे की लेटर लिखा आप लोग चाहिए जोइनिंग लेटर हो चाहिए अपॉइन्मेंट लेटर हो चाहिए कि कोई जो है जोइनिंग लेटर हो या फिर ओफर लेटर हो या फिर कोई प्रोमोशन लेटर हो या कोई इन्वेटेशन हो तो हमने क्या एक simple report बनाई जिसमें कि हमने promotion के बारे में कुछ candidates को सूचित किया अब यहाँ पे हमारे पास दो option है क्या है जैसे कि हम alt की press करेंगे फिर right arrow से mailing tab पे जा सकते हैं या फिर हम alt m direct press करेंगे क्या बताया मैंने तरीक आपको या तो alt की press करेंगे तो right arrow से mailing tab पे चले जाएंगे या alt क्या करेंगे alt m करेंगे फिर वहाँ पे tap tap से जाएंगे start mail merge start mail merge आएगा वहाँ पे आपको space bar करना है फिर tab से आएगा आपका बहुत सारी चीज़े दिखाएगा envelope, tab, envelope, tab, directory, tab जो है tab directory, tab और बहुत सारी चीज़े तो आपको तो आपको क्या करना है जाना है mail merge wizard पे mail merge wizard पे जाना है वहाँ space bar करना है और कल में पूरा तरीका बताओंगी आपको tab से फिर next पे जाना है ठीके टेप से फिर next पे जाना है फिर next पे जाएगे letter already check होगा नेक्ट पे जाएगा tab पे space करिएगा फिर tab टेप से आपका next से browse का option आयेगा browse पे space bar करिएगा फिर tab टेप से आप टीव्यू पर जाईएगा, टीव्यू पर लोकेशन से, जहां से आपको सर्च करनी है, वो फाइल जो आपने मेल मर्ज data के नाम से बनाई थी, report, उसको पर एंटर कीजेगा, फिर टैब से फिर next, उस पर ok करेगा, फिर टैब से next आएगा, फिर उस पर space bar कीजेगा, फिर टैब स पिर ओकी आएगा फिर वहाँ पर ओके पर एंटर करेंगे फिर आपको करना है और शिप्ट N तीग है Alt Shift N करना है और फिर आपको फिर टैप टैप से OK बटन पे करना है Enter तो यह आपको समझ नहीं आए होगा मुझे पता है तो मैंने आज एक जस्ट ऐसे ही छोटा सा Review दिया है अभी आपको समझाया नहीं है ठीके अभी अच्छे से नहीं समझाया है तो इसको समझाने के लिए मैं आज दोनों रिपोर्ट तैयार हो गई कुछ ऐसा होता है यह मैंने आपको बताने की कोशिश की है कल मैं स्टेप बाई स्टेप स्टेप बाई स्टेप सारी आपको एक एक चीज समझाऊंगी सब कुछ step by step समझाओंगी आज सर्फ एक review दिया है कि ऐसे options आएंगे अभी मैंने समझाया नहीं है तो आपको बिल्कुल घबरानी की जुरत नहीं है कल फिर समझाओंगी तो take care all the best thank you so much